हेलो व्यूअर्स, हम पढ़ रहे कक्षा-9वी गणित की प्रश्नावली 1.1, अध्याय 1 की प्रश्नावली 1.1 और आज हम इसका संपूर्ण हल कर लेंगे। बहुत ही आसान है प्रश्नावली 1.1, तो शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर पहला है, क्या शून्य एक परिमेय संख्या है? क्या इसे आप p बटा q के रूप में लिख सकते हैं, जहां p और q पूर्णांक है और q जीरो के बराबर नहीं है। तो इसको हल कर लेते हैं। तो यहाँ हमसे पूछा गया है कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्या वो संख्या होती है जिसे p बटा q के रूप में लिखा जा सकता है, जहाँ p और q दोनों पूर्णांक होते हैं और q जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। तो इसका उत्तर होगा, सबसे पहले हम यहाँ लिख देंगे हल। सबसे पहले हमसे पूछा है क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, तो हम लिखेंगे हाँ, शून्य एक परिमेय संख्या है। शून्य एक परिमेय संख्या है। शून्य एक परिमेय संख्या होती है तो हम लिख देंगे शून्य एक परिमेय संख्या है। क्या इसे आप p बटा q के रूप में लिख सकते हैं? तो हम यहाँ पर फिर लिखेंगे हाँ, हम इसे p बटा q के रूप में लिख सकते हैं, जहां p और q पूर्णांक है और q जीरो के बराबर नहीं है। तो हम लिखेंगे लिख सकते हैं और हम यहाँ लिख के बताएंगे, जैसे जीरो यहाँ लिख देते हैं, जैसे जीरो बटा एक, जीरो बटा दो, जीरो बटा ऋण एक आदि। इसके बाद लिखेंगे जहां p व q पूर्णांक है और q जीरो के बराबर नहीं है, जैसा कि हमसे प्रश्न में पूछा गया वैसा ही लिख दिया हमने। तो यहाँ पे जो प्रश्न था उसका हल हो गया है। क्या शून्य एक परिमेय संख्या है? तो हाँ, शून्य एक परिमेय संख्या है। क्या इसे आप p बटा q के रूप में लिख सकते हैं, जहां p और q पूर्णांक है और q जीरो के बराबर नहीं है? तो हमने लिखा कि हाँ, हम इसे p बटा q के रूप में लिख सकते हैं, जैसे जीरो बटा एक, जीरो बटा दो, जीरो बटा ऋण एक आदि, जहां p व q पूर्णांक है और q जीरो के बराबर नहीं है। तो प्रश्न नंबर पहले का यह हल हो गया है, बहुत ही आसान है। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर दूसरा है, तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो हमें तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्याएं निकालनी है, तो इसको हल करेंगे। इन दोनों के बीच में छह परिमेय संख्याएं निकालने के लिए हम किसी ऐसी संख्या का गुणा दोनों में कर देंगे, ऊपर और नीचे दोनों तरफ, जिससे कि इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा और हमें छह परिमेय संख्या मिल जाएगी। तो हम लिखेंगे, हम तीन और चार में, क्योंकि हमें छह परिमेय संख्याएं चाहिए इसलिए सात बटा सात का गुणा करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सात बटा सात का गुणा दोनों में कर देंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम तीन में गुणा करेंगे, सात बटा सात बराबर हो जाएगा सात इक्कीस बटा सात, क्योंकि यहाँ कुछ नहीं, इसका मतलब एक है, सात का गुणा एक में होगा तो सात ही होगा। सात का गुणा तीन में करेंगे तो सात इक्कीस बटा सात हो गया। और सात का गुणा तीन में करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि सात से सात कट जाएगा। और यहाँ पे भी जैसे सात, यहाँ पे इक्कीस बटा सात है तो सात एक कम सात, सात या इक्कीस, हमें तीन वापस मिल जाएगा। और इसी प्रकार से हम चार में भी सात बटा सात का गुणा करेंगे, इसके बटे कुछ नहीं तो एक है, बराबर सात चौक अट्ठाईस बटा सात, तो यहाँ पे हो गया अट्ठाईस बटा सात। अब हम इक्कीस बटा सात और अट्ठाईस बटा सात के बीच में छह परिमेय संख्या आसानी से लिख सकते हैं। तो हम लिख देंगे अतः तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्याएं। तो 21 के बाद हम लिख देंगे बाईस बटा सात, तेईस बटा सात, चौबीस बटा सात, पच्चीस बटा सात, छब्बीस बटा सात और सत्ताईस बटा सात। तो इस प्रकार से यह छह परिमेय संख्याएं हो गई इन दोनों के बीच की। तो यही इसका उत्तर है। इसके बाद अगला जो तीसरा प्रश्न है वह है तीन बटा पांच और चार बटा पांच के बीच पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो इसको भी हम उसी तरीके से हल करेंगे। तो हम लिखेंगे यहाँ हल, हमें तीन बटा पांच और चार बटा पांच के बीच पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है। तो हम ऐसी संख्या का गुणा कर देंगे दोनों में जिससे कि हमें पांच परिमेय संख्या मिल जाए। तो हम छह का गुणा कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि पांच परिमेय संख्या चाहिए तो हम छह का गुणा कर देंगे यहाँ पर। तो तीन बटा पांच गुणा छह बटा छह, छह से छह कट जाएगा और इस संख्या पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बराबर छह तिया अट्ठारह बटा पांच छंग तीस। उसी प्रकार हम चार बटा पांच में भी छह बटा छह का गुणा कर देंगे तो छह चौक चौबीस बटा पांच छंग तीस ये हो गया। ठीक है, छह चौक चौबीस और पांच छंग तीस, चौबीस बटा तीस आ गए हैं। अब हम इन दोनों के बीच की पांच परिमेय संख्या लिख देंगे। तो हम यहाँ लिख देंगे अतः तीन बटा पांच और चार बटा पांच के बीच की पांच परिमेय संख्याएं तो हम इन दोनों के बीच में लिख देंगे अट्ठारह के बाद उन्नीस बटा तीस, बीस बटा तीस, इक्कीस बटा तीस, बाईस बटा तीस, तेईस बटा तीस। तो इस प्रकार से पांच संख्याएं मिल गई हमें, पांच परिमेय संख्या है, तीन बटा पांच और चार बटा पांच के बीच की, और यही इसका उत्तर है। तो इसके बाद प्रश्न नंबर चौथा है, नीचे दिए गए कथन सत्य है या असत्य, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए। तो इसमें पहला है, प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। तो इसका उत्तर हम कॉपी में लिखेंगे। इसमें पहला है, प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे सत्य है, क्योंकि हमें सत्य और असत्य बताना, तो हम लिखेंगे सत्य है क्योंकि, हम लिखेंगे सत्य है क्योंकि पूर्ण संख्याओं में पूर्ण संख्याओं में सभी प्राकृत संख्याएं पूर्ण संख्याओं में सभी प्राकृत संख्याएं शामिल होती है। ठीक है, पूर्ण संख्याओं का जो समूह होता है उसमें सारी प्राकृत संख्याएं तो होती ही है, इसलिए प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती ही है। इसके बाद जो दूसरा है, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है, तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, इसका उत्तर लिखेंगे असत्य। असत्य क्योंकि पूर्ण संख्याएं जीरो से अनंत तक होती है, जबकि पूर्णांक में ऋण दो, ऋण तीन आदि भी शामिल होते हैं। ठीक है, ऋण वाली जो संख्या है, ऋण वाली संख्या है जीरो और एक से लेकर अनंत तक की सभी संख्याएं पूर्णांक में होती है, लेकिन पूर्ण संख्याओं में जीरो से अनंत तक की संख्याएं होती है, इसलिए प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या नहीं होती है। इसके बाद तीसरा है, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, तो इसका उत्तर हम लिखेंगे असत्य, क्योंकि परिमेय संख्या में पूर्ण संख्या के साथ पूर्णांक व प्राकृत संख्याएं भी आती है। ठीक है, पूर्ण संख्या के साथ साथ इसमें प्राकृत संख्या भी हो सकती है और पूर्णांक भी हो सकते हैं। इसलिए प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, यह आवश्यक नहीं है। तो इस प्रकार से प्रश्न नंबर चौथे के भी सारे हल हो चुके हैं। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।